जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr.arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रॉन का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और हमारे इस यूट्यूब चैनल का मेंबरशिप ऑप्शन भी खुला हुआ है, जिसका लिंक भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप लेकर के अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। दोस्तों, bjp के मुताबिक मुसलमानों में 80% पसमांदा मुसलमान है। ये वाला डेटा कहां से आया है, इसका कोई अता पता नहीं है। वैसे bjp का पसमांदा मुसलमानों को लेकर उभरा दर्द और प्यार चौंकाने वाला है, क्योंकि लिंच हुए लोगों की, नफरती वायलेंस के शिकार हुए लोगों की, गौ रक्षा के हाथों मारे पीटे गए लोगों की, दंगों में मारे गए लोगों की, पुलिस के फर्जी एनकाउंटर का शिकार हुए लोगों की, जबरन घर वापसी वालों और लव जिहाद के मामलों में जेल भेज दिए गए लोगों की लिस्ट पर अगर आप नजर डालेंगे तो उसमें 90% से ज्यादा विक्टिम पसमांदा मुसलमान ही हैं। अब जब भी कोई पसमांदा bjp के सपोर्ट में वोट मांगने आए तो उससे बस एक बार पूछ जरूर लेना कि लिंचिंग, कम्युनल दंगों, लव जिहाद, घर वापसी और फर्जी एनकाउंटर जैसे मुद्दों पर तुम्हारी पार्टी bjp का क्या रुख है। क्या bjp ने इस रेफरेंस में कोई एश्योरेंस दिया है कि पसमांदा मुसलमानों को अब से कोई हैरेसमेंट और ऑपरेशन नहीं होने दिया जाएगा? दोस्तों, अब तक तो पूरी दुनिया को समझ में आ ही चुका है कि bjp लोगों को बांटकर अपना सियासी खेल खेलती है। वही सियासी तमाशा पसमांदा मुसलमानों को लेकर चल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर वाकई सो कॉल्ड पसमांदा मुसलमानों को लेकर इतने फिक्रमंद हैं तो धारा 341 खत्म करके पसमांदा मुसलमानों को रिजर्वेशन में शामिल क्यों नहीं कर देते? अगर मोदी ये नहीं कर सकते तो ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की तरह पसमांदा मुसलमानों को 10% रिजर्वेशन तो दे ही सकते हैं ना। यकीन माने, मुल्क के सो कॉल्ड अशरफ समेत सारे मुसलमान उनको 2024 में वोट कर देंगे।
पर दोस्तों, हकीकत यह है कि ऐसा होगा नहीं, और अगर ऐसा हुआ तो जाहिर सी बात है तब लगेगा कि भोपाल में पसमांदा मुसलमानों के लिए नरेंद्र मोदी की फिक्र सच थी। खैर, असलियत पूरी मुसलमान कम्युनिटी जाने कि bjp ऐसा नहीं करेगी, क्योंकि उसका मकसद सिर्फ मुसलमानों का एकजुट वोट बिखेर करके उसकी ताकत को खत्म करना है। और इसके लिए bjp कभी बोहरा, कभी शिया तो कभी पासमांदा का राग अलाप रही है। हकीकत यह है कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत में सबसे ज्यादा हैरेसमेंट उन्हीं मुसलमानों का हुआ है जिस 80% को नरेंद्र मोदी पासमांदा बता रहे हैं। गाय के नाम पर उनके बजरंगी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से मारे गए मुसलमानों में 100% वही हैं, फिर चाहे मिनहाज अंसारी हो, तबरेज अंसारी हो, अलीमुद्दीन अंसारी हो या जुनैद, रकबर, अखलाक और मोहसिन जैसे पसमांदा मुसलमान। 11 लोगों की तरफ से बलात्कार करी गई बिल्किस बानो भी पासमांदा ही हैं। हकीकत यह है कि स्टेट स्पॉन्सर दंगों में मारे गए 90% लोग सो कॉल्ड पासमांदा मुसलमान ही होते हैं। दरअसल अपने कैबिनेट में एक मुसलमान को तो छोड़िए, पासमांदा मुसलमान तक को भी जगह नहीं देने वाले प्रधानमंत्री एक शातिर चुनावी मशीन है जो चुनाव जीतने के लिए किसी भी निचले लेवल तक जा सकते हैं। एक तरफ तो वो 80% मुसलमानों को पासमांदा बता करके उनके लिए आंसू बहा रहे हैं और दूसरी तरफ यूसीसी पर खुद और मुस्लिम रिजर्वेशन पर अपने 2 नंबर के मिनिस्टर से हमला करवाते रहते हैं। कर्नाटक में उनकी सरकार ने इन्हीं सो कॉल्ड पसमांदा मुसलमानों को मिल रहा रिजर्वेशन खत्म कर दिया था। दरअसल bjp, मोदी और संघ की सियासत ही डिवीजन की राजनीति है। इसके लिए वो दलितों का डिवीजन करके जाटव और गैर जाटों में ऑलरेडी बांट चुके हैं, तो एक मुस्त ओबीसी जातियों को भी बांट करके अलग-अलग कर चुके हैं। ताजा डिवीजन का सियासी खेल manipur में मैतई और कुकी कम्युनिटीज के बीच चल रहा है। वहीं हिंदू मुसलमान के बीच डिवीजन उनका सबसे पहला खेल था, जिसमें उनको काफी कामयाबी भी हासिल हुई है। अब उनकी कोशिश मुसलमानों के वोटों को बिखेरने की है, बिखेर करके उनकी ताकत खत्म करने की है। जैसे यादव और दलित वोटों की ताकत उन्होंने खत्म कर दी है। पर साहेब और उनकी पार्टी बहुत बड़ी गलतफहमी पाले हुए हैं, क्योंकि मुसलमान एक है और एक ही रहेगा, और उसकी एकजुटता की वजह उसकी एक कुरान, उसकी 5 वक्त की नमाज और उसका दस्तरखान है। कर्नाटक की तरह नरेंद्र मोदी का ये भ्रम भी जल्दी ही टूट जाएगा।
खैर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिनके हालिया अमेरिका दौरे में उन्हें तानाशाह हिटलर के मुकाबले खड़ा किया गया था, तब लोगों की उम्मीद थी कि वो भारत लौटकर manipur में जातीय वायलेंस और कत्ले आम पर कुछ बोलेंगे, लेकिन अभी तक तो वो manipur पर खामोश हैं। बस कुछ मंत्रियों के साथ manipur पर मीटिंग के बहाने फोटो जरूर खिंचवा ली है। वहीं rahul gandhi manipur गए और उन्होंने manipur की गवर्नर के साथ मुलाकात करी, लेकिन किस हैसियत से उन्होंने मुलाकात करी ये तो नहीं पूछा गया। टॉमी मीडिया में rahul gandhi ना छाए, इसीलिए उसी दिन मेट्रो स्टेशन पर कुछ चुने हुए मुसाफिरों के साथ नरेंद्र मोदी जी ने जाकर फोटो खिंचवा ली। दोपहर में manipur के सीएम एन बीरेन सिंह ने भी वही किया जो गोवा में खुद मोदी ने आडवाणी के साथ मिलकर अटल बिहारी वाजपेयी के सामने इस्तीफा फड़वा कर किया था। इस तरह की तमाशेबाजी से सिग्निफिकेशन करने वाले नेता की मौजूदा सियासत में शायद ही कोई मिसाल मिलती हो। खैर, मोदी का प्रोपेगेंडा सिस्टम गोएबल्स से भी एक कदम आगे चल रहा है। इरादा साफ है, बस सवाल ना उठे, जवाब ना देना पड़े। अमेरिका से प्रेडेटर ड्रोन की डील में घोटाले को कांग्रेस ने पकड़ा तो मोदी के प्रोपेगेंडा सिस्टम ने मुद्दे से नजर भटकाने की कोशिश करी। पासमांदा मुसलमानों को लेकर किया जा रहा खेल भी इसी लिस्ट में शामिल है। नरेंद्र मोदी की पॉलिसीज सिर्फ उद्योगपतियों के लिए है और ये खासियत भारत में ही नहीं, दुनिया भर के देशों की सरकारों में भी है। मोदी के अमृत काल में उद्योगपति देश की जीडीपी का 60% यानी 60% हिस्सा दबाए बैठे हुए हैं। पूरी दुनिया में अमीरों का मुनाफा बढ़ता जा रहा है। अमेरिका में जब वॉल स्ट्रीट जर्नल की पत्रकार मोदी से मुसलमान माइनॉरिटीज के हक पर सवाल उठाती हैं, तो भारत के प्राइम मिनिस्टर कैपिटलिस्ट के इंटरेस्ट में डेमोक्रेसी की झूठी दुहाई देते हैं। फिर भारत लौटकर पासमांदा मुसलमानों को लेकर अपनी फिक्र जताते हैं, लेकिन हकीकत आंकड़ों में खबर बनकर उनकी खिल्ली उड़ाता है। मुसलमान, दलित, आदिवासियों पर जुल्म मोदी को देश के उन 23 करोड़ वोटरों के लिए सनातन का मसीहा बनाता है, जिन्होंने 2019 में bjp को इसलिए चुना क्योंकि उन्हें इन कमजोर तबके की रोजी रोटी और जमीन को हड़पना था। फिर भी मोदी का चेहरा चुनाव नहीं जितवा पा रहा है। 23 करोड़ bjp वालों का मुकाबला अब ऑपोजिशन के 34 करोड़ वोटरों के साथ है, जिनके नेता शायद rahul gandhi बनते नजर आ रहे हैं। तो वहीं आखिरी बाजी भी मोदी के ही हाथों में है, मीडिया को खरीद कर।
सवाल पूछने वालों को जेल में डालकर, सियासी विरोधियों को कुछ साल ईडी, सीबीआई के चुंगल में उलझाकर, उस पर यूनिफॉर्म सिविल कोड लाकर, पसमांदा मुसलमानों के हैरेसमेंट का तमाशा करके, इक्वलिटी और सामाजिक मजहबी इंसाफ की डुगडुगी पीटना है। साथ ही अपनी हर गलती, हर नाकामी के लिए कांग्रेस को कोसना है। bjp के परिवारवाद को छुपाने के लिए ऑपोजिशन के परिवारवाद पर सियासी तमाशा करना है। दोस्तों, इन सभी तमाम तमाशे के चलते रोजी रोटी, महंगाई और घपलों का काला साम्राज्य छिप जाता है, क्योंकि ज्यादातर आवाम बेवकूफ बन जाती है इलिटरेट होने के चलते। मुसलमानों के खिलाफ देश में नफरत कम नहीं हुई है। इस दुखती नब्ज पर सियासी तौर पर कोई भी हाथ अभी तक नहीं लगा पाया है। इसीलिए 34 करोड़ वोटरों का ऑपोजिशन कब 12 करोड़ में सिमट जाए कोई नहीं जानता। modi शाह के तिलस्म का एक पत्ता है पसमांदा मुसलमान। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रॉन का लिंक डोनेशन के लिए मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं, जिसका लिंक भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। उस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप लेकर के अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।